हेलो गाइस, आज हम इस वीडियो में MCX India Ltd share के बारे में बात करेंगे। जो शेयर का प्राइस है वो one thousand five hundred twelve रुपये पॉइंट नाइन्टी फाइव पैसे है और इस शेयर ने आज टू पॉइंट इलेवन परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं। वहीं अगर हम पाँच दिन पहले देखें तो पाँच दिन पहले जो शेयर है उसने टू पॉइंट सेवेंटी परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं। वन मंथ की बात करें तो वन मंथ में शेयर में seven point ninety nine percent की गिरावट आई है। सिक्स मंथ में शेयर ने thirteen point ninety four percent के रिटर्न्स दिए हैं। ईयर टू डेट में देखें तो ईयर टू डेट में शेयर ने three point seventy nine percent के रिटर्न्स दिए हैं। मैक्स में ऑल टाइम की बात करें तो ऑल टाइम में जो शेयर है उसने sixteen point sixty eight percent के रिटर्न्स दिए हैं। शेयर के बुक वैल्यू, फेस वैल्यू और बीटा की बात करें तो तीनों ही पॉजिटिव है, तो ये शेयर अभी शॉर्ट टर्म में भी रिस्की नहीं है। शेयर के वॉल्यूम की बात करें, जिसकी वॉल्यूम है टुडे की वो चार लाख की है, येस्टरडे के तीन लाख, वन वीक एवरेज की दो लाख और वन मंथ एवरेज की चार लाख। इस शेयर की जो डिलीवरी है येस्टरडे की वो एक lakh forty five point seventy six percent की है, वन वीक एवरेज की सेवेंटी फाइव के thirty seven point thirty four percent की है और वन मंथ एवरेज की जो डिलीवरी है वो दो lakh thirty eight point fifty nine percent की है। शेयर के रेजिस्टेंस और सपोर्ट की बात करें, जो इसका पहला रेजिस्टेंस है वो one thousand four hundred ninety three रुपये पॉइंट टेन पैसे है, दूसरा resistance one thousand five hundred four रुपये पॉइंट फोर्टी फाइव पैसे है, तीसरा resistance one thousand five hundred twenty two रुपये पॉइंट नाइन्टी पैसे है। इस शेयर का पहला support one thousand four hundred sixty three रुपये पॉइंट थर्टी पैसे है, दूसरा support one thousand four hundred forty four रुपये पॉइंट एटी फाइव पैसे है और जो तीसरा सपोर्ट है वो one thousand four hundred thirty three रुपये पॉइंट फिफ्टी पैसे है। इस शेयर के शेयर होल्डिंग की बात करें, जो एफ आई आई है उसके पास इस शेयर की twenty three point forty five percent की शेयर होल्डिंग है, डी आई आई के पास fifty point sixty two percent की, पब्लिक के पास twenty five point seventy four percent की। इस शेयर की ज़्यादातर जो शेयर होल्डिंग है वो डी आई आई के पास है और बाकी जो पब्लिक और एफ आई आई के पास है उसके पास सेम ही जो शेयर होल्डिंग है वो बटी हुई है।